हेलो जी, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ और स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का अपने S.k vlogger में। तो ये मैं पिछले ब्लॉग में बना, बताई थी कि अब हम लोग का कहीं प्लान बन रहा है जाने का। तो हम लोग जा रहे हैं maihar devi माता मंदिर वहाँ पे दर्शन करने के लिए। तो टिकट था पहले से, लेकिन कोई कंफर्म नहीं था कि जाएंगे कि नहीं। तो ये जो देख रहे हैं बैग वगैरह और कपड़े, अलमारी खुली हुई, तो ये सब तैयारी तैयारी क्या है, मतलब आज ही निकलना ही था। और देखिए हम, हम लोग तैयार भी हो गए हैं। तो कंफर्म इसलिए नहीं था जाना क्योंकि बेटी का एग्ज़ाम था, जैसे प्रैक्टिकल था, तो उसी का डेट नहीं फाइनल हो रहा था कि जा पाएंगे कि नहीं। तो फ़िलहाल सब टाइम सेट हो गया तो इसलिए जा रहे हैं। और रात में देखिए ये टाइम अब निकल गए हैं हम लोग, क्योंकि ट्रेन एक घंटे लेट थी तो इसीलिए लेट ही निकले हैं। अ, दस बजे का ट्रेन था लेकिन आया था ग्यारह बजे, तो इसलिए दस सवा दस बजे घर से ही निकले हैं। और ट्रेन, अ, जो रेलवे स्टेशन है वो हमारे घर के बहुत पास है, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दस या पंद्रह मिनट लगता है घर से। तो बस निकल गए हैं। और देखिए रात में एकदम अंधेरा और सब जाहिर सी बात है दुकानें जो हैं वो बंद होंगी क्योंकि रात के ग्यारह बज रहा था। और ये हमारे यहाँ का, अ, रेलवे स्टेशन है, तो मैं नाम तो नहीं दिखा सकती हूँ। और ये देखिए एकदम अंधेरा हुआ पड़ा है क्योंकि, अ, सभी लोग जो स्टेशन पे थे काफ़ी लोग सोए हुए थे, अ, और हम ही लोग थे, हम लोग थे और एक आध परिवार और था जो ट्रेन पकड़ने के लिए रुके हुए थे। और कोई था नहीं, इतना छोटा सा कस्बा है ये, कोई बड़ा शहर नहीं है, इसलिए ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं होता है रेलवे स्टेशन पे, कम ही लोग होते हैं। तो और बाकी जितने लोग थे वो ट्रेन पकड़ने वाले नहीं, वो सोने वाले थे वो लोग, उन लोग को ट्रेन नहीं पकड़ना होता था। और ये हम लोग ट्रेन आ गया था ग्यारह बजे, ग्यारह सवा ग्यारह बजे का है टाइमिंग। और ये हम लोग को सीट मिल गया था, अपनी सीट पे हम लोग आ गए थे बर्थ पे। और बस अब रात का ही था, तो मेरे हस्बैंड बोल भी रहे थे कि एकदम अंधेरा है, क्या अभी रिकॉर्ड कर रही हो, कुछ भी नहीं आएगा। फिर भी थोड़ा सा कर ली थी। और ये देखिए पता नहीं है शायद ये गाजीपुर का है या कहीं का है, मुझे नहीं इतना याद है कि कहाँ का है, कौन से रेलवे स्टेशन का ये। तो मैं थोड़ा-थोड़ा क्लिप ले रही थी आप लोग के साथ शेयर करने के लिए, इसलिए मैं ले ली थी। और ये रात का ही है तो ब्लॉग, अ, बनाने का मतलब यही होता है कि नींद अपना ख़राब करके फिर बनाना पड़ता है। तो मुझे नींद तो आ रहा था, लेकिन मैं आप लोग के साथ कुछ-कुछ शेयर करने के लिए, अ, बहुत देर तक जगी थी। कोई कोई स्टेशन आए तो मैं बनाऊं, क्योंकि, अ, अंधेरे में तो कुछ बाहर दिखाई देता नहीं है, जो स्टेशन आता है वहीं पे दिखाई देता है। और फिर सुबह मैं जल्दी भी उठ गई थी, मैं साढ़े पाँच बजे उठ गई थी क्योंकि हल्का हल्का बाहर उजाला हो गया था, तो मैं बस वही रिकॉर्डिंग करने के लिए उठ गई थी। और हम लोग का स्टेशन तो आठ बजे हम लोग तो पहुँचे थे, कि सात बजे का टाइम था तो एक घंटा लेट था ट्रेन, तो इसलिए एक घंटा लेट ही हम लोग पहुँचे थे, आठ बजे पहुँचे थे। और ये देखिए सुबह का टाइम था, अब उजाला जैसे कि धूप होने लगा था उस टाइम, तो जब साढ़े पाँच बजे था तो उतना धूप नहीं हुआ था, अब धूप होने लगा था, तो वही मैं थोड़ा सा और रिकॉर्ड कर ली थी।
और ये सुबह के टाइम, और बच्चे और हस्बैंड अभी सोए हुए थे तो मैं जल्दी, और जल्दी उठने का पर्पस ये भी था क्योंकि अब ट्रेन जब वो टाइम हो ना सुबह का तो फिर नींद भी नहीं आता है, टेंशन लगा रहता है कि कहीं स्टेशन <laughs> से आगे ना चला जाए ट्रेन। तो जस्ट ये ह्यूमन नेचर होता है, मेरे साथ ऐसा हो रहा था। तो वही है, और मेरा सफ़र क्या होता है कि मैं अक्सर तो मुंबई जाती हूँ तो यहाँ से चढ़ती हूँ फिर, लेकिन मुंबई के बाद का कोई स्टेशन नहीं होता है तो मैं बहुत आराम से रिलैक्स रहती हूँ क्योंकि उसके आगे ट्रेन जाता ही नहीं है तो इसलिए मुझे कोई हड़बड़ी नहीं होती है। लेकिन इस बार ऐसा नहीं था। जो रूट है वो तो सेम था, लेकिन हम लोग को बीच रास्ते में एमपी में ही उतरना था। तो ये जो मैहर माता मंदिर है वो एमपी में है। सबको जिसको नहीं मालूम है उसको मैं बता दूँ, वैसे तो सबको पता होगा कि मध्य प्रदेश में पड़ता है मैहर स्टेशन। और वहीं से स्टेशन के जस्ट बगल में ही हम लोग का जो होटल था, और वहाँ से तीन किलोमीटर दूर मैहर माता का जो है मंदिर था। तो ये देखिए अब हम लोग का स्टेशन आ ही गया है लगभग, और हम लोग अब उतरने ही वाले थे। बहुत दूर नहीं था, एकदम मतलब पास ही आ गया था। तो बस बच्चों को जगा दिए थे, हस्बैंड भी आ गए थे अपने सीट से, क्योंकि हम लोग का जो बर्थ है तो बर्थ थोड़ा सा आगे पीछे मिला था, एक ही जगह पे नहीं मिला था सारा सीट, तो बस इसीलिए। और देखिए इधर बारिश हुआ था या फिर हो भी रहा था, मौसम इधर बहुत अच्छा था। तो इधर इतनी ग्रीनरी हो गई थी सब, बारिश के बाद कितना मौसम एकदम एक तो अच्छा भी था, और बारिश के बाद पूरे जो पेड़ पौधे हैं वो पूरे हरे हरे हो गए थे, तो बड़े अच्छे दिख रहे थे ट्रेन में से। और देखिए एकदम कहीं पे भी कुछ भी सूखा हुआ नहीं दिख रहा है, सब हरा हरा पेड़ पौधा या फिर पहाड़ भी हल्का फुल्का जो दिख रहा है वो भी एकदम हरा हरा है। तो ये बहुत सुंदर लग रहा था। तो बस ऐसे ही थोड़ा बहुत मैं रिकॉर्डिंग कर ली थी बस आप लोग के साथ शेयर करने के लिए। और ये रास्ते में बैठ करके कुछ खाते पीते या चाय पीते हुए और ये नज़ारे देखने बहुत अच्छे लगते हैं। जब हम लोग भी छोटे हुआ करते थे तो खिड़की में से देखने का, खिड़की के पास ही बैठने का बड़ा ही मन होता था। और ये हम लोग पहुँच गए हैं मैहर देवी स्टेशन। और यहाँ से स्टेशन से जो ये ब्रिज है, जो वहाँ के लोग होंगे उनको पता होगा, ब्रिज से बस इधर जो पीछे साइड उतरने वाला रास्ता होता है उधर उतरने पे ही हम लोग का जो होटल था वो था। एकदम द, दस कदम भी नहीं चलना था स्टेशन से, एकदम पास ही में था। जो ये ब्रिज है इस पे से ही होटल जो है वो दिख रहा था। देखिए जो सामने वो दिख रहा है बिल्डिंग, वही हम लोग का होटल है। तो इतना पास था होटल था। मैं होटल में से भी थोड़ा सा आप लोग को दिखाऊंगी। देखिए ये होटल है वो दिख रहा है, यही वाला था जो हम लोग का होटल था। और मुझे मालूम ही नहीं था, जब हम लोग उतरे और गए होटल में तो पता चला रही ये तो वही होटल है। देखिए ये दिख रहा है पार्किंग में जो गाड़ी है, ये ये होटल में हम लोग आ गए थे अब। और ये रिसेप्शन का है, यहाँ पे गणपति भगवान का ये बना हुआ था, बड़ा ही सुंदर लग रहा था, तो मैं थोड़ा सा रिकॉर्ड कर ली। और ये यहाँ का रिसेप्शन है और बैठने का डाइनिंग एरिया सारा कुछ यहाँ पे था। अभी ये न्यू है होटल।
तो इसमें ज़्यादा अभी कुछ आ, मतलब आ, काम अभी बहुत कुछ बाकी रह गया था। बस ये छः महीना ही हुआ था शुरू हुए तो इसीलिए। और यहाँ पे हम लोग अब बहुत थकान भी था सुबह का टाइम था तो चाय और पार्ले जी बिस्किट मेरा बेटा खाता है चाय के साथ तो उसके लिए पार्ले जी बिस्किट आ गया था और चाय हम लोग मंगवाए थे क्योंकि अभी ब्रश किए हैं तो अब अभी कुछ खाने का मन नहीं था। बेटे को थोड़ा सा भूख जैसा लग रहा था तो इसीलिए पार्ले जी मंगवाए थे। और ये देखिए रूम में से और ये रहा स्टेशन, कितना पास है, एकदम यहीं पे था और यहीं पे हमारा जो है होटल है। और ये देखिए यही है मैहर देवी रेलवे स्टेशन है। यहाँ से उतर के ही आप कहीं भी जाएँगे जहाँ मैहर देवी में आपको जाना होगा या मैहर जो वहाँ का है तहसील, वहाँ पे अगर कहीं जाना होगा तो। और हम लोग अब रेडी हो गए थे और हम लोग अब जा रहे थे। नीचे थोड़ा सा नाश्ता करेंगे कुछ और उसके बाद जाएँगे मैहर देवी दर्शन करने के लिए। तो बस ये जो लॉक है वो लगा रहे थे हम लोग और हम लोग से ये नहीं लग पा रहा था लॉक तो उनके जो काम करने वाले हैं उनको बुलाए थे कि आप ही लगा दीजिए भैया तो वो लगाए थे। और अब हम लोग जाने लगे थे। चाय और कुछ खाएँगे पिएँगे, चाय पिएँगे तो बस इसी के लिए नीचे उतरने लगे थे। ये हमारा जो रूम है वो सेकंड फ्लोर पे था और हम लोग को नीचे ग्राउंड फ्लोर पे आना था। और ये रहा हमारा जो हम लोग मंगाए थे, आलू का पराठा था दही था, पूड़ी था और सब्ज़ी था और वही प्याज का सैलड था और अचार था। लेकिन बहुत टेस्ट बहुत अच्छा था, एकदम घर की तरह था टेस्ट, बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि हम लोग होटल में खा रहे हैं। और ये इनका डाइनिंग एरिया है, बहुत सुंदर है, क्योंकि ये नया ही है तो जाहिर सी बात है सब कुछ अभी एकदम नया और फ्रेश है। और इसमें जगह भी बहुत ज़्यादा था, बहुत ज़्यादा स्पेस लेके ये बनाया गया था होटल को। जो हमारा रूम भी था वो भी काफ़ी उसमें जगह था, जैसे उसमें ट्रिपल बेड था क्योंकि बच्चों की वजह से हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लिए थे, तो ट्रिपल बेड था, उसके बावजूद बहुत बड़ा उसमें जगह भी था, काफ़ी जगह था। मैं रूम टूर भी है थोड़ा सा शेयर करूँगी। तो बस जी यहीं तक था मेरा ब्लॉग, मिलते हैं अगले ब्लॉग।